जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ मंत्र जाप करते करते शरीर में दर्द होने क्यों लगता है, सपने में सम्भोग क्यों दिखता है, रात को नींद क्यों नहीं आती है। अगर यही चीज़ें आप लोगों के साथ हो रही है तो आप इसका अर्थ क्यों नहीं समझ रहे हैं? अगर नहीं भी समझ रहे हैं तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि ऐसा क्यों होता है। और ऐसा अगर आपके साथ होता ही है तो कोई ना कोई वजह तो होगी, जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। पहली बात तो अभी कुछ लोग ऐसे हैं जो मंत्र जाप नहीं करते हैं, केवल पूजा पूजा करते हैं, तो उनके साथ ये चीज़ें नहीं होती। अभी उनको जैसे मैं मंत्र बता देती हूँ तो फिर वो मंत्र जपना शुरू कर देते हैं, या उनको कोई और बता देता है तो वो मंत्र जपना शुरू कर देते हैं। तो फिर उनके साथ क्या होता है कि जब वो मंत्र जपना शुरू कर देते हैं तो उनके पहली बात तो शुरुआत में उनके शरीर में दर्द होने लगता है, ठीक है। शरीर के हर अंग में कहीं ना कहीं उनको दर्द देखने को मिलेगा, और वो भी रोज़ाना प्रतिदिन, जो शुरुआत करते हैं मंत्र की। दूसरी चीज़, सपने में उनको लगातार सम्भोग दिखता है। जो जो लोग सम्भोग से नफरत करते हैं कि हमें इस तरह की गंदी चीज़ें ना दिखाई दे, वो मंत्र जाप करने के बावजूद भी दिखाई देती है। तो ऐसा क्यों होता है? रात में आप लोग भटकते हैं, जैसे आपको नींद आती है लेकिन आप सोने की पूरी कोशिश करते हैं, एकदम से नींद गायब हो जाती है, दिमाग में तरह तरह की बातें चलने लगती है, अच्छी भी और बुरी भी। तो यही चीज़ें अगर आपके साथ हो रही है तो इसकी कोई ना कोई वजह ज़रूर है, और वही वजह मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। बताने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो जल्दी से चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, जो माता काली के मंत्रों का जाप करते हैं, जो अनेक देवी देवताओं के मंत्र का जाप करते हैं, तो देखिए जिनको मंत्र जाप करते करते काफ़ी समय हो चुका है, जैसे कि चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, एक साल, दो साल, इतना समय जिनको जपते जपते हो चुका है, तो उन लोगों के साथ ये चीज़ें होनी बंद हो जाती है। पहले उनके साथ भी होती है। और जो शुरुआत करते हैं मंत्र जाप की, जो नई नई सिद्धि साधना पूजा पाठ मंत्र जाप की शुरुआत करते हैं, तो उन लोगों के साथ ये चीज़ें होती हैं। देखिए क्यों होती है, पहली बात मैं बताऊं, जब आप जैसे मान लो मैं एग्जांपल देती हूँ काली माता के ऊपर, ठीक है। जैसे काली माता का कोई भी मंत्र है आप जपते हो, ठीक है, अभी आप माता काली के मंत्र को जपना शुरू कर रहे हो तो आपके शरीर में दर्द रहेगा ही रहेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भाई जो मंत्र काली माता के हैं वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है और कलयुग में माँ काली जागृत है। जो भी इनकी भक्ति पूजा पाठ करता है ये तुरंत प्रसन्न हो जाती है अपने भक्त से।
ये है इनकी शक्ति। तो इसीलिए जब आप मंत्र का जाप करते हो तो आपके शरीर में दर्द यूँ होता है कि जो मंत्र की शक्ति है, माँ काली की शक्ति, वो आपके शरीर में भरती है, समझ रहे हैं? मतलब शरीर में अपनी जगह बनाती है आपके शरीर में बैठने की, ताकि आपके अंग संग विराजमान रहे, आपकी रक्षा करे, आपको गंदी चीज़ों से बचाए, आपको सही रास्ता दिखाए। इसीलिए माता आपके शरीर में जगह बना के बैठती है और तब आपके साथ ये चीज़ें होनी शुरू हो जाती है। और जब आप मंत्र कोई जपते हो तो वो मंत्र सिद्ध भी होता है, तो सिद्ध होता है तो आपके साथ ये चीज़ें होती हैं। आपके शरीर में दर्द बना रहेगा, ऐसा हमेशा आपके साथ नहीं होगा। ऐसा आपके साथ तब होगा जब तक आप मंत्र को जपते जपते आपको चार से लेके एक साल तक नहीं हो जाता, चार महीने से लेके एक साल तक पूरा नहीं हो जाता, तब तक आपके साथ ये चीज़ें होती रहेंगी। अभी बात करेंगे सम्भोग की। तो देखिए, सम्भोग का दृश्य ज़्यादातर पता है किसको दिखता है? सम्भोग का दृश्य उसको, उस व्यक्ति को दिखता है जिसके ऊपर माता की या देवता की कोई कृपा हो, है ना। जिस पे कृपा होती है सम्भोग के दृश्य भी उसी को दिखाई देते हैं। क्योंकि ऐसा होता है कि जब किसी के ऊपर माता की या देवी देवता भगवान की कृपा होती है तो माता काली के साथ एक ही शक्ति नहीं होती है, कोई देवी देवता की शक्ति नहीं होती है, वो तो होती होती है, लेकिन माता के साथ नेगेटिव शक्तियाँ भी होती है, जैसे कि किन्नर की शक्ति, ठीक है, जो किन्नर मर जाते हैं वो माता की शरण में चले जाते हैं, माता की सेवा में लग जाते हैं। जिंद है, जिंद लोगों का बुरा करते हैं, लेकिन जब उनको माता पकड़ लेती है तो उन्हें अपनी शरण में ले लेती है, तो वो माता की सेवा में लग जाते हैं। और जैसे मसान है, मसान बच्चे का रूप होता है, और मसान ऐसा होता है कि जैसे को मंदिर में उसे सब जगह अलाउड होता है जाना, वो कहीं भी जा सकता है, उसे कोई नहीं रोक सकता। तो मसान की जो शक्ति होती है वो भी माता की सेवा में रहती है। तो जब हमारे साथ हमारे पास माता आएगी तो भाई नेगेटिव शक्तियाँ भी तो चल के आएंगी साथ, आएगी या नहीं आएगी ये बताइए। जब माता की सेवा में कोई है साथ में, तो जैसे मैं हूँ, मैं किसी की सेवा कर रहा हूँ, ठीक है, या कर रही हूँ, आप लोग कहीं ना कहीं सोचेंगे, तो आप लोग जब किसी की सेवा करेंगे तो वो कहीं जाएगा तो आप भी तो उसके साथ जाएंगे अपनी सेवा के लिए, ताकि हमें भी माता कोई सेवा का फल दे। तो ऐसे ही वो जाते हैं। तो इसीलिए आपको सम्भोग के दृश्य दिखते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, आपको दिख रहे हैं, दिखने दीजिए। ये चार से पाँच महीने के अंदर अंदर दिखनी सब कुछ बंद हो जाएगी, शरीर में दर्द होना भी बंद हो जाएगा। और अब बात करूंगी रात को जो नींद नहीं आती है, तरह तरह की बातें दिमाग में चलती है, ऐसा आप लोगों के साथ क्यों होता है? सबसे पहले देखिए, अगर आपको रात के समय नींद नहीं आती है और तरह तरह की बातें आप लोगों के दिमाग में घूमती फिरती रहती हैं, तो ऐसा आप लोगों के साथ तब होता है जब आपके चारों ओर कोई शक्ति होती है।
मतलब कहने का जिस देवी देवता की आप पूजा कर रहे हैं, जैसे काली माता है, कोई भी देवी देवता हो जिसकी आप पूजा कर रहे हैं, वो शक्ति आपके चारों पैर घूमती है, सर से लेके पैर तक चारों तरफ घूमती है। इस तरीके से वो आपके दिमाग पे बैठ जाती है, कभी आपके शरीर में बैठ जाती है, कभी आँखों में, कभी जुआ में। इस तरीके से वो बदल बदलती रहती है अपने रंगों को और आपके शरीर में बैठती रहती है। इस तरीके से आपको रात को नींद नहीं आती है, तरह तरह की बातें चलती है दिमाग में और सपने में भी आपको ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं दिखता, कभी कभी अच्छा दिखता है तो कभी कभी डरावना दिखता है। तो घबराइए मत, ये नॉर्मल चीज़ है और जिनके साथ शक्तियाँ होती हैं उन्हीं को ये चीज़ें होती हैं और दिखाई देती हैं। तो अभी हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आपका परिवार।